आज हम लोग पार्ट फाइब पढ़ने जा रहे हैं रसाइन सास्त के अधारबुत ग्यान का और आज का हमारा टोपिक है रसाइनिक समिकरन लिखना नहीं यह थोग से सबसे टफ मान आ जाता है सभी को बोला जाता है याद कर लो लेकिन चलिए हम अपने वीडियो में पहले ही होती है पोटेसियम जिसकी संजोगता एक होती है और कैल्सियम जिसकी संजोगता दो होती है यह जितने भी चीज हमने पढ़ायते ना इसको कहते हैं हम लोग धातू धातू मतलब क्या हो गया मेटल नहीं मेटल ननमेटल लोहा सोना चांदी जो आप लोग पढ़ते हो सब व हट्टा लगता है ओएसीड है इस अे पिंगिरी का जल जाएगा नहीं हम लोग को दिमाग में चलिए हम लोग कुछ इस पढ़ने जा रहे स्बसे पहला नाम है से यह इसको कहते हम लोग हईड्रोग प्लोरिक शेड हाईड्रो ख्लोरिक अर्फ Por लोग को पढ़ना है हो h2so4, i amla यह अग्या है सेकेंड अ हुग तीसरा जो आप लोग को पढ़ना है फॉम्षब बोटों लोग में पाया जाता है यह गया carbonic amul carbonic amul fourth number जो हो गया आप लोगा H3PO4 वो हो गया आपका phosphoric amul phosphoric amul और last एक amul और चो आप लोगा पढ़ना है इतना काफी है हम लोगा है हम लोगा है HNO3 सबसे गरबढ अमल रहता है chemistry में ठीक है क्यों रहता है बताएंगे आपको नाइट्रिक इसका रियक्शन थोड़ा सबसे अलग होता है बट बनाने के लिए गलत बनाओ चाहिए हम लोग का मेन उद्धे से सिखना तो चलिए हम लोग देखते हैं इसमें आप लोग ध्यान रखिएगा जितनी भी धातू है ना उन सभी का दूस्मन होता है हाइडूजन सोडियम बुलेगा हम क्लोरीन से दोस्ति करेंगे लेकिन हाइडूजन को भगाओ तो आपको इसमें क्लोरीन को ध्यान रखना है जिसकी संजुक्ता होती है एक मैंने वीडियो नमबर टू में सारा बताया हुआ है ग्यारा सली के विस्तक ततों का सभी उजगता उसको आप लोग देखिएगा वीडियो नमबर फोर में मैंने सल्फेट फॉस्पेट नाइट्रिड सभी का संजुक्ता बताया आप लोग को देखिएगा ऐसो फोर जिसका वैलेंसरी होता है वन चेपा हुआ है यहाँ यहां पंफे मिए एच के मिए को थ्रीए संजुक्ता त्री में शुक्ता 2 Immediately वहीं संजुक्ता 2 somethin फैस यह 1 है तो यहां संजोकता एक बहुत जादा टफ नहीं है ध्यान दोगे सब में 1 खो करनाओ कर रहा है चलिए अब देखते हैं बोलेंगे सेर्द होता है जब सोडियम हाइडोक्लोरr ayacid से अभी करिया करता है क्या होता है जब sodium sulfuric acid से अभी करता या करता है sodium carbonate carbonic acid प्रषण करता है niteric acid से भी कibly करता है सब बनाने सुखेंगे इसी तरह magnesium hydrochloric acid से बिकरिया करता है magnesium sulfuric acid reaction करता है magnesium carbonic acid से अभी कुलिआ करता है और सब्सक्राइब है विकिड़ा करता है नेट्री इस सोडियम का भी पांच यह को पढ़ेगा मैंनी संगर पांच इसका फांच टॉटल 25 टीफाइब आज हम लोग पढ़ेगे अगला जो विडियो होगा उसको हम लोग बैलेंस करना सिखेंगे, लेकिन अभी फिलाल बनाना जो रही है, तो चलिए देखना सबसे पहले, हम लोग हेडिंग देंगे सोडियम, सबसे पहला रियक्शन, सोडियम का रियक्शन करवाओ भाईया, आ गया एक्जाम में सेल, बच नहीं, नेक्स्ट है, सोडियम है, एस्थि पयो prices क्या बनेगा, सुछते रहा हो, नमबर फाइब, सोडियम है, हömं लोग को सुछते रहा है हम लोग को बनाना है, मैंने क्या बताई, सोडियम बोलता है हम सील से सदोस्ति करेंगे बट hydrogen को बगाओ, hydrogen को बगादो, लेकिन hydrogen gas है, ठीक है? जिसके हम बूल है hydrogen का symbol है, hydrogen gas का बथाओ, hydrogen gas का बथाओ, यहां hydrogen 100 क्यों नहीं रहे आपको ही लिखना है यहां ठीक है बाकी देखेंगे क्या होगा यहां एक है वहाँ वही तो बैलेंस करना सिखिंग अगली वीडियो में चलिए अब एने बोला हम CLC दोस्ती करेंगे एने का संजुगता होता है एक क्लोरिन का संजुगता होता है एक दोनों को क्रॉस करो मैंने सिखाया है वीडियो नंबर टू में ठीक है तो देखो यहां पर यह हो जाएगा एने वन यहां वन नहीं लिखते हैं के मिस्ट्री में सीयल तो बन गया एने सीयल पलस ही पहला रिएक्शन तो बनके त्यार हो अगला देखते हैं एने एस फॉर से दोस्ति करेगा लेकिन पहले हटाएगा एच्टू को हटाएगा तो चलिए देखते हैं एच्टू को हटाते हैं अब सोडियम दोस्ति करेगा एस फॉर से सोडियम का संजुगता एक सल्फेट का संजुगता देखो मैंने लिखा है टू SO4, 2 को यहाँ लाओ, 1 को यहाँ लाओ, NA2, SO4, यार कितना एजी है reaction लिखना है, NA2, SO4, ना NA दोस्ती करेगा CO3 से, H2 को किनारे कर दो, NA और CO3, चलो हम लोग बनाते हैं, क्यों संजुकता ज्यान बखना, CO3 का 2 है, NA, CO3, इसकी वेलेंसी 1, 2, CO2, क्रॉस करो, NA, क्या हो जाएगा, NA2, CO3, देखिए आप लोगों, इसलिए मैंने कहा तक, एक बार में डारेक्टी वीडियो नहीं देखिए, पहले का चारो वीडियो जूर देखिए, तो आप एसेंस रखिए, ज्यादा बड़ा वीडियो भी नहीं है, लेकिन वह आपके कंसेप्ट को क्लियर करेगा, केमिस्टी पढ़ने में मज़ा आने लएगा, न एने है, पियो फॉर है, एने की संजोगता वन, पियो फॉर की संजोगता थ्री, ये थ्री को यहाँ लाओ, और वन को यहाँ लाओ, देने यहाँ आपकी बन जाएगा, ये एने थ्री, पियो फॉर, पलस, यहाँ पर एस थ्री है, क्या फरक पड़ता है, मैं तो यहाँ ए कि यादकरने का जुरत है एक जनिआ करने का जुरत नहीं है उसका च्रीक उसक बेसिक चीज हम लोग को मश dobh हैं बुलिग है सर मेगनिसियुम का रियक्षियं करवाना है हम दो को फ़स्त रियक्षियं आ गया एक्जाम ंस apologize क्या डर्णा नहीं हिम्मत से काम लेना है है ह्टुएसव його सोफॉर के साथ लात बेखन कर रियक्षिय। आप एमजी कारूनिक एस सीड के साथ H2CO3 magnesium का reaction करवा अब H3PO4 के साथ magnesium का reaction करवा HNO3 के साथ कितनी सारे reaction चाहिए यार अब देखो magnesium पहले तो हाइडोजेन को बगाओ कोई मेटल हाइडोजेन को देखना नहीं चाहता है अब आए क्लोरीन तो आजाओ magnesium लिखते के मिश्ट्री में किजितो है चलो एमजी और इस फॉर का रिक्सिन करवाता है दोनों का दोस्ति करवाओ पहले तो ढगा दो now mg or SO4 mg की संजोगता 2 SO4 की संजोगता 2 मैंने बताया था अगर संजोगता same हो तो उसको cancel कर दिजेगा यहां पको क्या है 212 212 then bring this 21 here here on this side now mg1 SO4 1 we can write here mg SO4 now mg CO3 आजाओ बोलेंगे सर इजी तो है mg की संजोगता भी 2 SCO3 की भी 2 cancel हो रही है now cancel कर दो 1 धरने की जवरत नहीं है ना लिख दो mg1 नहीं लिखते chemistry में 1 नहीं लिखते chemistry में दिन हो जाएगा हम लोग का reaction complete now mg और PO4 चलो यह थोड़ा सा है दिखना mg की संजोगता 2 PO4 के संजोगता 3 यह 3 को लाओ 2 को यहां लाओ mg3 PO4 2 42 लगने लगा इसको अलग करने के लिए आप लोग क्या करोगे यहां पर एक breaker दे दोगे यह हो गया mg3 PO4 hole 2 plus H2 और लास्ट है आपका nitrate ना देखो magnesium and nitrate 2 and 1 लाओ 1 को यहां 2 को यहां mg रफ जरूर करना shortcut नहीं भागना याद हो जाए बहुत अच्छी बात है बट शॉट कर नहीं करना mg3 को हो और थ्वासर रियक्शन को तभी फ्यक्टिव माना जाता है जब सभी का नाम नीचे लिग दो जैसे इसका नाम है इसके नीचे मैंने लिग दिया मैगनीशियम प्रासर नाम लिख दो और ज्यादा इफ्यक्टिव माना था क्लॉराइड तो आप लोग प्रियास करना ना मोगरा सारा लिखना मैंने वीडियो नंबर 3-4 में आप लोगों को सिखाया हुआ है तो इस तरह आप लोग क्या बना सकतो है अल्मुनियम का हाइड् नो तरी के साथ अभी के है पोटेसियम चील पोटेसियम हैसे में सफोर पोटेसियम ही और उसके बाद हम लोग है जा रहा है एक चीजिया बुलू कलर से जो जा रहा है वो फिजिक से रेट कलर से जो जा रहा है वो केमेस्ट्री और गरीन कलर से जो जाएगा वो रहेगा बायो का ठीक है चलिए पढ़ते रहें मुश्कुराते रहें